नमस्ते, कैसे हो आप लोग? आई होप सब ठीक होंगे। मैं एक लेडीज़ कुर्ती लेके आई हूँ आज आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। देखो, ये मैंने बनाया, ये बनाया है मैंने दस नंबर की सिलाई से, क्योंकि धागा कहीं थोड़ा सा येलो कलर का जो है ये थोड़ा मोटा सा था, तो यह बीच की लाइन में मैंने नौ नंबर से बनाया। फिर जो ये थोड़ा ब्राउन कलर का है ये मैंने दस नंबर की सिलाई से बनाया। तो मैं इसका मेजरमेंट बता देती हूँ पहले आपको। देखो, मैंने इसमें डाले हैं एक सौ सत्ताईस फंदे, नीचे से एक सौ सत्ताईस फंदे डाले हैं, पहली सिलाई से ही डिज़ाइन पड़ता है। ये डाले हैं मैंने बॉर्डर के किनारे में छः फंदे तो मेरे उल्टे हैं, एक फंदा मेरा सीधा है किनारे में जो फिनिशिंग के लिए जो जाता है। उसके बाद मेरे एक सौ सत्ताईस आगे हैं, एक सौ सत्ताईस पीछे हैं। इसके बाद मैंने इतना बना के आप अपनी लंबाई देख लेना, आपने चाक कहाँ तक छोड़ना है। तो चाक मैंने यहाँ तक छोड़ रखा है ये। तो इससे पहले मैंने यहाँ से मैंने ये देखो मेरा डिज़ाइन यहाँ से थोड़ा टूट रहा है, तो यहाँ से मैंने दो फंदे का एक करा है, इधर वाला फंदा, इधर वाला नहीं करना है, इधर वाला दो फंदों का एक इधर करा है, तो दो फंदों का एक इधर भी करा है। फिर आठ सिलाई के बाद, फिर आठ सिलाई के बाद, आठ सिलाई बनाने के बाद फिर यहाँ पे जाके मैंने तीन चार फंदे मैंने लगातार घटाए कि थोड़ा सा इसका शेप अंदर को आ जाए। तो ये घटाए हैं मैंने टोटल यहाँ पे मैंने अठारह फंदे घटाए हैं दोनों तरफ के मिला के। नौ फंदे मैंने इधर से घटाए, नौ ही मैंने इधर से घटाए, तो एक पेज में अठारह फंदे कम हो गए। वैसे ही सेम पीछे साइड को कराया। अब ये मैंने दो रंग में बनाया। पहले मैं सोच रही थी नीचे नीचे ही बनाऊंगी ये, लेकिन थोड़ा सा मुझे ऊन कम लग रही थी तो फिर मुझे इस तरीके से डालना पड़ा। ये तो हो गया इसके फंदों का। ये नौ नंबर दस नंबर दोनों सिलाइयों से बना हुआ है ये। इसकी लंबाई बनाई मैंने चाक तक मैंने बारह इंच बनाई, यहाँ से नीचे से यहाँ तक मैंने बारह इंच पे मैंने ये बनाया। तो मैंने यहाँ तक है, लेकिन थोड़ी सी मुझे तिरछी सिलाई करनी थी तो यहाँ पे मैंने बारह इंच पे तक ये चाक के लिए बनाया। इसके बाद मेरा साढ़े ग्यारह इंच ये मुड्डे तक है, जहाँ तक मैंने बाजू के लिए बगल घटाना था, तो साढ़े ग्यारह इंच मेरे यहाँ से यहाँ तक बनाया मैंने। आप अपने हिसाब से बनाना कि आपको कितना लंबा चाहिए। तो टोटल मेरी साढ़े चौंतीस इंच के करीब हो रहा है ये टोटल लंबाई, यहाँ कंधे से पूरी लंबाई चौंतीस लगा लो, पैंतीस लगा लो, पर साढ़े चौंतीस के करीब आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैंने साढ़े आठ इंच बनाया था तो जब बाजू सिल लिया तो मेरा आठ इंच के करीब थोड़ा टाइट होता है बाजू, आठ इंच के करीब फिर मेरा आठ इंच रह रहा है ये, तो इसलिए मेरा ये। फिर मैंने जब ये गला बनाया तो जब मैंने मुड्डा घटाया उसी समय से जैसे हम जेंट्स के लिए गला घटाते हैं ऐसे ही यहाँ पे बीच का फंदा रख लिया और बाकी ये लगातार घटा लिया अपने। यहाँ ऊपर मेरे अट्ठाईस अट्ठाईस फंदे रह रहे हैं क्योंकि मेरा डिज़ाइन के हिसाब से आ रहा था तो मुझे डिज़ाइन भी रखना था, तो अट्ठाईस फंदे आ रहे हैं मेरे। इसमें उठाए हैं मैंने यहाँ यहाँ से मैंने यहाँ तक छप्पन फंदे उठाए हैं, छप्पन इधर छप्पन इधर। फिर मैंने ये जो मोती दाना वाला डिज़ाइन डाला, एक सीधा एक उल्टा नहीं डाला क्योंकि लेडीज़ कुर्ती है तो यही अच्छा लगता है इसमें। फिर एक ग्यारह फंदे अपने घटा के ये जो अपने ये बनाया, आपको और बड़ा बनाना है तो मेरे ये दस ग्यारह दस फंदे घटे हैं शायद मेरे ये, तीन चार छः सात आठ नौ दस, दस फंदे मेरे मैंने अपने घटाए हैं। तो जेंट्स का बनाते हैं तो थोड़ा और चौड़ा बनता है। उसके बाद मैंने यहाँ से यहाँ मैंने ये चौबीस चौबीस फंदे घटा दिए दोनों तरफ से, बाकी मैंने ये बनाया, फिर मैंने ये डबल कराया, ये मटका गला जो बोलते हैं ये बनाया। फिर ये इसको फोल्ड करके इधर अंदर को सिल दिया, तो ये इस तरीके से ये गला बन गया। देखो ये कॉलर वाला गला ये बन गया। छप्पन इधर उठाएं, छप्पन इधर उठाएं, बाकी जो मेरे पीछे रह रहे थे वो हैं। तो मेरे यहाँ मेरे तीस पैंतीस फंदों के करीब रह रहे थे मेरे ये, तो मैंने फिर पीछे कम नहीं करे, फिर पूरे सारे उठाए क्योंकि गला थोड़ा सा खुला चाहिए था, ऊंचा चाहिए था कि गर्दन में चुभे ना। फिर इस तरीके से मेरा ये बना है। देखो कुर्ती का डिजाइन, डिजाइन शुरू के ही सिलाई से डलती है। अब मैंने इसमें एक काम और करा है कि जिनके लिए बनाया है वो बहुत पतली हैं, तो बाई चांस उनके लिए पसंद ना आए तो मैंने ये बॉर्डर पूरे ही जाने दिया ऊपर तक। इसको मैंने अंदर को ये फोल्ड कर दिया, ऐसे कर दिया कि बाई चांस उन पे ना आए तो किसी और के लिए बनाए तो सिलाई खोल के हम इसको सिल सकते हैं। तो जैसे हम कपड़े की उसमें रखते हैं कटिंग अंदर, इस तरीके से मैंने देखो मुड्डे तक इस तरीके से रखा हुआ है। ये ये जो बॉर्डर मेरा ये आ रहा था, ये बॉर्डर तोड़ा नहीं है, ये बॉर्डर बनता गया।
देखो, बॉर्डर तोड़ा नहीं है, ये सीधा चला गया बॉर्डर ऊपर। इसकी सिलाई थोड़ी इस तरीके से कर दी है। फिर बाहर से सिलाई जो होती है कि टाँके पे टाँके मिलाना, डिज़ाइन पे डिज़ाइन मिलाना, ये इस तरीके से सिलाई हो गई ऊपर से। तो चाक भी बन गया, फोल्ड भी हो गया अंदर कि जब एक पे ना आए तो दूसरे पे आ सकता है, अगर दूसरे के लिए उसको पसंद ना आए तो दूसरा पहन सकता है तो खोल के फिर दोबारा से सिलाई कर सकते हैं। सिलाई का क्या है, फिर बार बार उधेड़ने से ऊन ख़राब होती है और इतना बड़ा स्वेटर बनाने में बहुत टाइम लगता है, इसलिए वीडियो साथ साथ नहीं बना पाई क्योंकि थोड़ा जल्दी जल्दी का था, तो इसलिए इसका वीडियो अब आपको दिखा रही हूँ। इसके बाजू में मैंने थोड़ा सा बनाया, पहले आगे मैंने ये छप्पन फंदे डाले हैं तो ये मैंने डबल करे हैं, डबल बनाए हैं मैंने बॉर्डर, थोड़ा सा बनाया क्योंकि कुर्ते का बाजू था। फिर यहीं से डिज़ाइन डाला, डिज़ाइन खाली तीन फली डाली हैं इसमें, तीन डिब्बियाँ, देखो तीन डब्बी डाली हैं। बाकी जो फंदे मेरे बड़े हैं वो मैंने सीधा सीधा बनाए हैं। तो टोटल फंदे मैंने यहाँ तक बढ़ाए थे बाजू तक है, तो ये मेरे चौरानवे फंदे हैं, नाइन्टी फोर हैं। उसके बाद मैंने इसकी घटाई थोड़ी लंबी करी है, तो जो मेरे छप्पन फंदे नीचे डले हुए थे, इसमें चौवन फंदे इधर डले हुए थे, तो जब मेरे चौवन फंदे रहे, छप्पन फंदे रह गए, तो तब मैंने पूरे घटा दिए। तो इस तरीके से बाजू की लंबाई भी पूरी हो गई और ज़्यादा ढीले भी नहीं हुए बाजू। तो इसका मैं थोड़ा सा मेजरमेंट मैंने बता ही दिया था, मैं थोड़ा सा आपको ये वो डिब्बी डालना बता देती हूँ, थोड़ा सा डिज़ाइन। तो देखो दो रंग में भी बहुत सुंदर लग रहा है, आप लोग भी बना सकते हो ऐसे। पहले किनारे में मैंने दो सीधे बना लिए, फिर धागा आगे करके एक फंदा सीधा बना लिया, एक फंदा और सीधा बना लिया। अब मैंने क्या करना है, चार फंदे पहले मैं उल्टे बनाऊंगी। देखो चार फंदे उल्टे हो गए। अब तीन फंदों का एक फंदा करना है, ये उल्टे में ही करना है। ये मेरी सीधी साइड आएगा, ठीक है। ये देखो तीन फंदों का एक फंदा कर दिया, फिर चार फंदे उल्टे बनाएंगे। इसी तरीके से पूरे स्वेटर में आपको डिजाइन डालना है, जैसे एक डिब्बी डल रही है ये, इसी तरह से डिब्बियाँ बनती जाएगी। चार ये बना लिए, चार उल्टे बना लिए, फिर फिर दो सीधे बनाऊंगी, फिर धागा आगे करके जाली डालूंगी। जो यहाँ पे घटा ये इधर बढ़ गया, जो इधर घटा था इधर बढ़ गया, ठीक है। अब एक फंदे एक जाली डाली मैंने, फिर दूसरी जाली डालूंगी। ये जाली डाली, एक फंदा सीधा हो गया जाली के साथ में, एक फंदा और सीधा बनाऊंगी, फिर धागा आगे करके चार उल्टे बनाऊंगी।
चार उल्टे बना लिए, फिर तीन सीधे बनाऊँगी। तीन तीन का एक बनाऊँगी। सॉरी, तीन सीधे बोल रही थी, तीन का एक बनाना था, उल्टे में ही बनाना है। फिर तीन उल्टे बनाऊँगी, चार उल्टे। चार उल्टे बन गए, फिर धागा पीछे करूँगी, दो फंदे सीधे बनाऊँगी, फिर धागा आगे करके ये जाली डाल ली। अब यहाँ मेरा एक एक्स्ट्रा है, लेकिन ये एक्स्ट्रा नहीं रखना है, ये तो मेरा ऐसे ही है। चलो मैं तो, पर जाली के बाद दो ही फंदे सीधे होने चाहिए। फिर जब हम उल्टी सिलाई उल्टी है, उल्टी में कुछ नहीं करना है। उल्टी सिलाई मैंने प्लेन बना ली, खाली उल्टा उल्टा बनाना था। अब पहले हमने दो सीधे बनाए थे, अब हमारे ये बढ़ गया फंदा, तीन सीधे आ गए। ऐसी जैसे ये डल रहा है, अब पूरी स्वेटर में आपको जितना भी बनाना है, जितनी भी डिब्बियाँ डालनी है, इसी तरीके से डालनी है। किनारे में पहले ऐसे ही आएगा। दो सीधे बन गए। अब हमने पहले चार बनाए थे, अब हमने तीन उल्टे बनाने हैं। तीन उल्टे हो गए। अब ये हमारा बीच का फंदा जिसमें हमने दो फंदे घटाए थे पहले, अब ये फिर हमने उसी फंदे पे एक इधर का फंदा, एक इधर का फंदा, ये तीन फंदे, फिर हमारा एक बन गया। फिर तीन फंदे उल्टे आ जाएँगे, पहले चार थे अब तीन आएँगे। फिर धागा पीछे करके दो सीधे बनाए, धागा आगे करूँगी। अब जो बड़े हुए फंदे हैं ये हमारे बीच के हिस्से में आएँगे। ये वाले हिस्से देखो, जो बड़े हुए फंदे हैं ये हैं, ये जाली के इधर। तो फंदे जो बढ़ रहे हैं हमारे इधर हो रहे हैं और घट जो रहे हैं वो यहाँ पे घट रहे हैं उल्टे के साथ। अभी जाली का फंदा, फिर हम हमने जाली का फंदा बुन लिया पहले वाला, अब हमने धागा आगे कर लिया, फिर एक सीधा हो गया, एक सीधा और होना है, फिर तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे उल्टे, फिर तीन का एक बनाना है, फिर तीन फंदे उल्टे आएँगे, फिर धागा पीछे करके दो सीधे बना ले। सीधे के बाद फिर हमने जाली डालनी है। ये जाली इसलिए आ रही है, देखो एक बारी यूँ जा रही है तो एक बारी यूँ जा रही है, तो ये जो हम लास्ट में है हमारी ये लास्ट इधर ख़त्म हो रहा है, यूँ जा रही है, देखो इधर वाली जाली, फिर इधर हमारे फंदे बढ़ेंगे ये।
ये देखो लास्ट में ये ऐसा आया, देखो। जब मैं डाल दूँ कि दो सीधे उल्टा तो एक बारी जाली इधर को आती है, एक बारी जाली इधर को आती है। इस साइड से जाली इधर को आएगी, इसकी इधर आएगी। इसके फंदे यहाँ बढ़ेंगे, इसके फंदे इसके साथ बढ़ेंगे। और ये घटाई जो है ये बीच में है। उल्टी सिलाई उल्टी है, कुछ नहीं करना उल्टी सिलाई में। फिर सीधी में इधर फंदा बढ़ रहा है हमारा, है देखो। अभी जो जाली डाली थी ये हम पहले बुन बुन देंगे, फिर हम जाली बाद में डालेंगे। फिर ये दो फंदे तो हमारे सीधे जाएंगे जाएंगे, क्योंकि इसी पे हम जाली डाल रहे हैं। अब की बार हमने दो फंदे उल्टे बनाने हैं, पहले हमारे तीन रह रहे थे, अब हम एक यहाँ पे जोटा मार देंगे, फिर दो सीधे। ये एक डिब्बी हमारी इतनी बनती है, देखो इस हिसाब से बनती है। यहाँ पे जाली डाल ली मैंने, फिर यहाँ पे जाली डालूंगी, फिर धागे आगे करके दो फंदे उल्टे बनाऊंगी, तीन फंदों का एक बनाऊंगी, फिर दो उल्टे, फिर दो सीधे। बस ये ध्यान रखना है कि सीधे के बाद जाली आएगी। ये फंदे हमारे जो बढ़ रहे हैं, जो हमारे घट रहे हैं वही हमारे बढ़ भी जा रहे हैं। बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि फंदे तो घट रहे हैं बढ़ रहे हैं, तो कहाँ घट रहे हैं कहाँ बढ़ रहे हैं। तो देखो इस तरीके से बन रहा है ये देखो। उल्टी सिलाई फिर प्लेन, उल्टी सिलाई प्लेन बनी जाती है, कोई इसमें डिजाइन नहीं डालना, कोई फंदा नहीं खिसकाना, कुछ नहीं करना, इसको पूरा उल्टा बना देंगे। अब सीधी सिलाई आ गई। फिर अब की बार हमारा एक ही उल्टा बना जाएगा, एक उल्टा बना लिया, फिर तीन का एक कर दिया हमने, फिर एक उल्टा बनेंगे, फिर दो सीधे बनेंगे, फिर धागा आगे करके जाली डालेंगे। अब जितने भी फंदे हमारे घटे थे उतने हमारे ये बढ़ रहे हैं बीच में। फिर एक उल्टा, फिर तीन फंदों का एक, फिर जाली, फिर बढ़े हुए फंदे, उल्टी सिलाई प्लेन।
अब अब की बार हमारे देखो जाली डाल ली मैंने, धागा आगे कर लिया। अब ये तीन फंदे बचे हमारे उल्टे, इन तीन का एक बनेगा। यहाँ पे हमारी डिब्बी ख़त्म हो जाती है, सीधी सिलाई से फिर हमारी दूसरी डिब्बी शुरू हो जाएगी। अब मैंने तो इसमें बॉर्डर नहीं डाला है, इसमें नहीं बताया, लेकिन आपको अगर स्वेटर बनाना तो फिर तो बॉर्डर की ज़रूरत नहीं पड़ती। कुर्ती बनानी है या खुला स्वेटर बनाना तो पहले अपना बॉर्डर रख लो, एक साइड दो साइड। कुर्ती बनानी है तो दोनों साइड रखा जाएगा, और स्वेटर बनाना है तो एक साइड जैसे खुली जर्सी बनानी है, बच्चे की बनानी है, और बंद बनाना तो बंद तो आप बिना बॉर्डर का आप बॉर्डर डाल ही नहीं सकते, उसमें फिर क्या फ़ायदा है जो सिलाई में चला जाएगा। ये एक डिब्बी पूरी हो गई हमारी। अब हमें दो डिब्बी के लिए कितने फंदे चाहिए तो आपको उसी हिसाब से मेजरमेंट करना पड़ेगा कि कितनी डिब्बी डालनी, कितने फंदे हैं तुम्हारी, कितनी डिब्बियाँ पड़ जाएगी। तो ये एक फंदा मेरा एक्स्ट्रा था तो इसे छोड़ के तो मैं बता देती हूँ कि कितने फंदे चाहिए होते हैं। देखो मैंने यहाँ पे दो लिए किनारे में, आप एक भी ले सकते हो, लेकिन दो है तो दो से क्या होता है, एक सिलाई में चला जाता है एक फंदा, तो इसलिए दो लेने चाहिए। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, सत्रह दूना चौंतीस, एक पैंतीस, पैंतीस फंदे हमें चाहिए डिजाइन के लिए, ठीक है। तो हमारे दो डिब्बी पड़ जाएगी, दो डिब्बी के लिए हमें पैंतीस फंदे चाहिए। तो इसी हिसाब से आपको कितने डालने हैं, तो एक डिब्बी हमारी यहाँ तक आएगी। देखो अगर हमने खाली एक ही डिब्बी डालनी है, ये बीच के सेंटर का आएगा हमारा। तो दो किनारे के हो गए, दो सीधे, दो दो चार उल्टे ये चाहिए, तीन का एक बनेगा पहले, फिर हमारा ये दो सीधे जाएंगे, फिर जाली डलेगी इसमें, फिर चार उल्टे जाएंगे, जाली डलेगी। दो छः दो आठ दस अठारह, अठारह फंदे चाहिए होगा। अगर हमने एक डिब्बी बनानी है तो अठारह फंदे चाहिए हमें।
और हमने दोनों एक साथ बना रहे हैं पूरा बना रहे हैं। अगर एक ही फली डालनी है कहीं तो अठारह फंदों के अंदर तुम्हारी ये फली, अठारह उन्नीस फंदों के अंदर ये फली बैठेगी, एक एक डब्बी बैठेगी, ये इतनी। अगर दोनों साथ में बना रहे हैं तो फिर ये हो जाता ना, ये एडजस्ट हो जाता है, एक फंदे पे दो जालियाँ पड़ जाती है। और जब हम एक ही बनाएँगे तो फिर क्या है कि हमने एक फंदे के आगे ही जाली डालनी है तो एक ही डिब्बी बनेगी हमारी। तो चाहे पीछे दो सीधे इधर ले लो, दो इधर ले लो तो उन्नीस फंदे लगा लो। तो इस तरीके से अब जब हमारा दोबारा शुरू होगा तो मैं बता देती हूँ एक लाइन और। अब जब हमारी दोबारा डिब्बी शुरू होगी तो देखो कैसे करना है। आप दूसरा कलर लगाना चाहते हो तो दूसरा भी देखो, मैंने तो दो कलर में बनाया, नहीं तो एक कलर में भी बहुत सुंदर लगता है, एक कलर में तो खैर। तो देखो फिर हमने क्या करना है, जैसे हमने शुरू में करा था ऐसे ही हमारी फिर यहाँ से दूसरी डिब्बी शुरू होगी। दो सीधे बना लिया, धागा आगे कर लिया, जाली डाल ली, फिर दो सीधे बना ले, फिर चार उल्टे बनाऊँगी पहले, तीन और एक चार, ठीक है। अब हमारे ये तीन फंदे घटेंगे, दूसरी डिब्बी में हमारे तीन आ जाएँगे। एक हमारे पास उल्टा पहले का बचा, एक हमने इधर जो दो फली जा रही थी हमारी, ये इधर जो सीधे जा रहे थे, एक इसका लेंगे एक इसका लेंगे। अभी मैंने चार उल्टे बना लिए, फिर हम तीन का एक करेंगे, फिर चार उल्टे बनाऊँगी, चार उल्टे बना ले। फिर जैसे यहाँ पे हमने दो सीधे बनाए थे, अब ये देखो दो सीधे आ गए। फिर इस तरीके से दूसरी डिब्बी शुरू होगी, दो सीधे आ गए, धागा आगे कर लिया, एक जाली डाल ली, बीच का एक फंदा सीधा हो गया, फिर धागा आगे कर लिया, फिर दो सीधे डाल लिए, फिर वही चार उल्टे। तो हमारी ये डिब्बी देखो पहले यहाँ से पड़ी थी जब हमने पहली लाइन में बनाया था, अब हमारी इसके बीच में बीच में से पड़ रही है ये डिब्बी, देखो इसमें से पहले हमारी ये पड़ी थी, फिर जब हम दूसरी सिलाई में दूसरी बार ले रहे हैं डिब्बी तो फिर इसी के बीच वाले फंदे से पड़ रही है हमारी डिब्बी। इस तरीके से। एक चीज़ और बता दूं, मैंने तो इसकी लेंथ इतनी रखी है तो इसलिए मैंने यहाँ से घटाए हैं। आप बच्चे के कर रहे हो, छोटे बच्चे का तो थोड़ा नीचे से कि जो फंदे मैंने कम करे हैं, तो आप अपने हिसाब से देखना। तो इसकी लेंथ का इसका मैं बता देती हूँ, मैंने ग्यारह इंच के बाद घटाना शुरू करा है। यहाँ से मेरे फंदे घटे हैं ना, ये दिख रहे हैं ना, ये ये देखो, ये घटाए मैंने दो का एक करा, फिर आठ सिलाई के बाद दो का एक करा, फिर आठ सिलाई के बाद दो का एक करा, इस तरीके से लेके गई हूँ। बाकी मैंने दो तीन फंदे वही जो फंदे मैंने यहाँ रख लिए थे पहले कि जिनमें मैंने डिजाइन नहीं डाला, वही मैंने नौ फंदे इधर का कर लिए थे, नौ उधर के रख लिए थे। उसके बाद में मैंने ये डिजाइन इधर का बनाया, यहाँ डिजाइन नहीं डाला क्योंकि ये फंदे मेरे घटने थे। तो यहाँ पे मैंने तीन फंदे जो लगातार घटे हैं, जैसे हम मुड्डे घटाते हैं इस तरीके से, अब तीन फंदे में, तीन का फिर मैं एक बना दूँगी, चार मैंने यहाँ पे उल्टे बना लिए, तीन का एक बना लिया, फिर मैं चार उल्टे बनाऊँगी। अब तो समझ में आ ही गया होगा, बस इसी तरीके से डिब्बी के ऊपर डिब्बी बनती जाएगी आप लोगों की। चार फंदे उल्टे बना ले, फिर पहले दो सीधे बना लेंगे, फिर जाके हम यहाँ पे जाली डालेंगे। तो किनारे में फिर मेरे दो फंदे, तो मेरा एक एक्स्ट्रा था तो इसलिए मैंने उतारा नहीं, उसको बंद नहीं करा तो बना लिया। तो थैंक यू, लाइक शेयर ज़रूर करना, बताना कैसी लगी कुर्ती। आगे मैं अगर ये कुर्ती फिर बनाऊंगी तो मैं पूरा वीडियो डालूंगी। अभी ज़रा थोड़ा अर्जेंट था, बहुत दूर जाना था इसे, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाई थी। और फिर इधर मकानों में काम हो रहा है, अपार्टमेंट बन रहा है, तो खट्टर पटर की आवाज़ आती है। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। थैंक यू. ज़रा लाइक शेयर ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब नहीं करा होगा तो सब्सक्राइब भी कर देना मेरे चैनल को। मैं आगे देखो अच्छे अच्छे कुछ लेके आऊँगी आप लोगों को लिए।